आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि एक हम बड़े ऐलो वरा पौदे से हम यह चोटे चोटे बेवी प्लांट्स जो है यह हम कैसे अलैदा कर सकते हैं अगर हम यह चोटे प्लांट्स नहीं निकालेंगे तो यह हमारे बड़े प्लांट्स की जो ग्रोथ है यह रुक जाती है तो जिसकी वज़ा से इनको अलैदा करना बहुत जरूरी है तो ये इस बड़े plant को जो है ये ऐलुवेरा के plant को मदर plant करते हैं और ये चोटे च्टे बेबी plants हैं इनको पॉप्स भी करते हैं तो चलें मैं आपको बताती हूँ कि इनको हम अलहदा कैसे करेंगे हमें इसको बाहर निकालना पड़ेगा इसको हम इसको उलताएंगे ये देखें इसको अब हम बाहर निकाल लेंगे इसके अब हम जो हैं ये आइस्ता हथों से हम इसकी सारी जो है मश्टी जो है इसकी हम अलहदा कर देंगे ठीक है ये देखें ये देखें इनकी कितने खुब्सूरत इनकी नीचे से इनकी शाखे ने कर लेंगे इनकी जड़ें जो है अब हम इनकी जड़ों को लेदा कर लेंगे ये जो पते खराब हो चुके हैं ये देखें इसकी कितनी लंबी जार जारी है इसके साथ इसको अब हम अलहदा ही कर लेंगे और ये जो है खराब खराब से पते ही इनको हम निक्या से अलहदा करेंगे ठीक है इसी तरह हम जी सारे इनको अलहदा कर लेंगे इसी तरह हम जी सारे इनको अलहदा कर लेंगे यह हमारे बहुत से देखिए माशाला यह बहुत से हमारे चुटे चुटे प्लांस हमारे कठे होगे है अब हमारे पास पीछे यह मदर प्लांट जो है यह हमारा यह हमारे पास है इसके भी ये जो पत्ते सूखे हैं, इनको हमने अल्य В्रभISA कर देना ह visually अल्य इसको सेट कर देगे इसके और हम इसकी बराबर कर लेंगे मट्टी और इसके दर्मयान में से थोड़ा सा हमने इसको सराख कर ले ताकि मुदर प्लांट को हम इजी से सेट कर सकें यह जगह मैंने बना लिए अब यह इस पूंब यह जड़ों समेथ हमने इसको इसके अंदर सेट करते हैं इसको कुशिश करने हैं कि यह सीधा सीधा ही रहे यह देखें यह अब यह इसके अंदर हम यह फालतू मट्टे इसके अंदर में बाग की डालूँगी साके इसका बैलन्स काइम रहे इसको थोड़ा सा दबा देंगे और अगर मट्टी की जरूरत हो तो हम इसमें और मट्टी भी डाल सकते हैं इसको बराबर हमने उपर तक लेके आना है चाहिए देखें जिए मैंने मदर प्लांट सेट कर दिया है यह अब हमारा मदर प्लांट सेट हो गया है इसको हम किसी सपड़े बॉटल के साथ इसको हलका साथ इसको पानी दे देंगे साइड से इसके सारी सफाई कर दें आप все पीशाँ अब है को हमने डायरेक्ट दूप में है रखना हो ता इसको किसी कमरे में ati लगा रखी है जहाँ पर दूप आती हो और अब अबने डायरेक्ट दूप में रखना है तो फिर भी इसको जाए तो इसको आप अब रख दिया करें अब हम बेबी प्लांट का काम कर लिते हैं, इसको मैं उठा देती हूँ, यह मैंने एक पॉट खाली कर लिया है, यह देखें मारे पास पॉट है, और इसमें यह काफी ज्यादा सुराख हैं, अगर एक सुराख हो तो आप इसके अदर हम कोई छोटा सा पथर भी रख सकते हैं, इसलिए के उसको हमने बंद करना जुरूरी होता है, तो अब यगर यह ज्यादा सुराख हैं तो इसमें मैं यह एक अखबार मैंने लिये, तो यह अखबार को मैंने टरन करके, तो यह इस तरह टरन कर लिया, अब इसको हम इसके उपर रख देगे, यह देखें, ऐसे इसके को मिक्स करते हैं थोड़ा सा पुष करेंगे एफ हल्का सा सा इसको हम सप्रेे के साथ पस्वोड़ा सा पानी जले तो हमने सुझी तोड़े सुराख करने हैं और इसके दर हम अपना ये जो है बेबी जो हैं ये जोड़ों स्वीयत हमने ने इनको इसके अंदर डाल देंगे एक थोड़ा सा फासले पर सुराख करेंगे इदर भी हम इसको ये अंदर थोड़ा सा पुश करके इसको हम लगा देंगे बेबी प्लांट जो है कुशिश करने कि सीधा बिल्कुल इसको खड़ा होना चाहिए ये देखें इस तरह और इदर भी इसी तरह एक हम गहराई करके इसको अब हम लगा देते हैं ये इसके अंदर इस तरह इसके अंदर हम ये खड़ा करतेंगे अब ये जो बाकी खाली जगह है ये इसको हम मट्टी से भर देंगे अब जितने भी इसमें सोड़ी सी जगह अगर आपके पस भड़ा पॉट है तो आप उसमें थोड़ थोड़े फासले पर ज्यादा भी लगा सकते हैं बेबी प्लांट जो हैं ये हमारे लग गए हैं एक से ज्यादा कैसे पोदा करते हैं ये आपको अच्छी तरह पता चल गया होगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें अगर अब तक नहीं किया हुआ तो लाजम बना लिए हैं और यह अफस्तर करना चाहिए मजीश 몇 तक यह वीडिये एो वेच्छी पाफ टाइचन के लिए थुड़े-थवड़े लगा Amendment करें लिए यह मेरे पास aconte वि सीबिये को अगए इसको भी हम अचिह कौणों में डरेज देखने में बहुत ही खुब सूरत लगती है और देखी होँ की एह कुछ ही यह बटर फ्लाइ मैं बनाई थी इसको भी हाप किसी गंबले में खढ़ा कर सब्सक्ति हैं झाल झाल